प्रिय दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम टेंस की फॉर्म याद करने के कुछ नियम सीखेंगे कि टेंस की पहली फॉर्म तो हमें याद रह जाती है, लेकिन दूसरी और तीसरी फॉर्म बनाने में हमें दिक्कत आ जाती है। तो इस, इसे ही ठीक करने के हम आज कुछ नियम पढ़ेंगे ताकि हमें सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म बनाने में कोई दिक्कत ना हो। देखिए टेंस की फॉर्म याद करने के नियम। तो पहला वाक्य है, पहला शब्द है अराइज। देखिए पहला है अराइज, इसकी सेकंड फॉर्म कैसे बनाएं? देखिए ध्यान से, ए हमें वैसा ही लिखना है, आर वैसा ही लिखना है। सेकंड फॉर्म बनाने के लिए आई के स्थान पर ओ लिखा जाएगा, एस और ई सेम लिखा जाएगा। इसे कहते हैं हम अरोज। अरोज यह अराइज की सेकंड फॉर्म अरोज होती है। इसकी थर्ड फॉर्म कैसे बनाएं? देखिए थर्ड फॉर्म बनाने के लिए ए लिखना है, फिर आर लिखना है, आई लिखना है, एस लिखना है, फिर ये वाला ई लिखना है। थर्ड फॉर्म बनाने के लिए लास्ट में एन लिखा जाएगा। ये हमारी हुई थर्ड फॉर्म। ठीक, ये वाला भी वैसा ही बनेगा। इसे हमें इस प्रकार लिखना है, आर आई के स्थान पर ओ एस ई और आगे R I S E N, इसी को लिखना है यहाँ भी, और लास्ट में एन लगा देना है जिस प्रकार ऊपर लगाया था। ये हुआ first form, second form, third form. अब इंग्लिश के सारे रूल सही तो नहीं होते, इसमें कुछ अपवाद होते हैं, तो वो आपको याद रखने हैं। नब्बे प्रतिशत तो यही रूल चलते हैं, लेकिन कुछ रूल सही नहीं होते। यहाँ पर देखिए राइड, यहाँ पर यह रूल थोड़ा सा काम करेगा। सेकंड फॉर्म में वैसा ही होगा, आर आई के स्थान पर O D E. Third form बनाने के लिए हमें आर आई डी, यहाँ पर डबल डी लगाया जाता है और ई और लास्ट में एन ठीक उसी प्रकार लिखा जाए।
अब नोट्स पर चलते हैं। देखिए नोट्स इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.